नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने लर्निंग प्लेटफॉर्म GRV Study में। आइए शुरू करते हैं अपनी static GK related with current affair की क्लास। आज का पहला प्रश्न है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो वित्त आयोग से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आते हैं आइए उनको हम इसमें डिस्कस करते हैं। तो वित्त आयोग के अध्यक्ष दोस्तों कौन है? नंद किशोर सिंह जी हैं। वित्त आयोग की स्थापना कब हुई थी ये आपसे पूछा जाता है और किसने की थी? तो वित्त आयोग की स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी और वित्त आयोग की स्थापना डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने की थी। ठीक है दोस्तों, और ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ अड़सठ के अंतर्गत आता है। पहले वित्त आयोग जो हमारे थे, वित्त आयोग के प्रमुख जो थे वो हमारे सतीश चंद्र जी थे या फिर केसी नियोगी जिनको कहा जाता है शॉर्ट में। अगला प्रश्न है हमारा, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी का अध्यक्ष कौन है? तो आपसे मैंने कहा था कि जो हमारी भारतीय ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके हेडक्वार्टर तो पूछे जाते हैं आपसे, साथ ही उनकी स्थापना कब हुई थी ये भी आपसे पूछा जाता है। तो ध्यान रखिए, सेबी के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं वो अजय त्यागी जी हैं और इसकी स्थापना 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को की गई थी और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है। अगला प्रश्न दोस्तों, स्विट्जरलैंड की राजधानी और मुद्रा क्या है? स्विट्जरलैंड की राजधानी दोस्तों बर्न है और मुद्रा स्विस फ्रैंक है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है हमारा, आर्मंड डुप्लांटिस किस खेल से संबंधित हैं? तो खेल और उनसे संबंधित खिलाड़ी आपसे प्रत्येक एग्जाम में पूछे जाते हैं। खासकर जो अभी हमने पैटर्न देखा टीसीएस के पेपर का पैटर्न कराने का, तो उसमें टीसीएस आपसे खेल और उनसे संबंधित खिलाड़ी जरूर पूछ रहा है एक क्वेश्चन। तो आप जितने भी खेल और उनसे संबंधित खिलाड़ी हैं जो वीडियो के माध्यम से आपको कराए जा रहे हैं उनको याद करिएगा। तो इसका सही जवाब है पोल वाल्ट। आइए देखते हैं पोल वाल्ट किस प्रकार गेम होता है। दोस्तों इसमें एक पोल होता है और उसके बीच में एक ये पिलर टाइप का लगा दिया जाता है। इस पोल को आपको बिना टच किए जंप करके पार करना होता है। तो ये है आपका पोल वाल्ट, जिससे संबंधित खिलाड़ी कौन है? आर्मंड डुप्लांटिस, और ये चर्चा में थे इसलिए ये प्रश्न के रूप में आपको देखने को मिले। अगला प्रश्न है, भवना जाट किस खेल से संबंधित हैं? तो देखिए ये भवना जाट जी जो कि 20 किलोमीटर रेस वॉक से संबंधित हैं, ये भी रिसेंट में बहुत चर्चा में रही, इसलिए आपको ये प्रश्न यहाँ का देखने को मिला। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत की पहली निजी गाड़ी कौन सी है? तो आप सभी जानते हैं तेजस आईआरसीटीसी द्वारा संचालित भारत की पहली निजी ट्रेन है। अगला प्रश्न है, भारत के वर्तमान वित्त सचिव कौन है? तो भारत के वर्तमान वित्त सचिव राजीव कुमार जी हैं। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा क्या है, लेह और श्रीनगर को जोड़ने जा रही एशिया की सबसे बड़ी द्विदिशात्मक सुरंग का नाम। सबसे पहले देखिए दोस्तों, द्विदिशात्मक क्या होता है? द्विदिशात्मक मतलब जिसके दोनों साइड से ओपन होती है सुरंग, जो दोनों साइड से ओपन होगी वही हमारी कहलाती है द्विदिशात्मक। मतलब इस इधर से भी लोग आ जा सकते हैं और इधर से भी लोग आ जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारी द्विदिशात्मक सुरंग है। तो ये कौन है? लेह और श्रीनगर को जो जोड़ रही है, एशिया की सबसे बड़ी सुरंग है दोस्तों। तो ये क्वेश्चन आएगा, जो कि एशिया की सबसे बड़ी अगर बात हो गई है तो ये क्वेश्चन जरूर आपके पेपर में देखने को मिलेगा आपको। तो वो कौन है हमारे दोस्तों? जोजिला पास है, जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया था। ठीक है दोस्तों, जी ने किया था। अगला प्रश्न दोस्तों, कटास राज मंदिर कहाँ स्थित है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों ये परीक्षा के दृष्टिकोण से। कटास पाकिस्तान में स्थित है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है हमारा दोस्तों, एल ए एफ में एल किसको संदर्भित करता है? तो दोस्तों ये इकोनॉमिक्स का बेसिक क्वेश्चन है और ये स्टैटिक करंट में चर्चा होने के कारण आपसे पूछा जाएगा पेपर में। तो एल मतलब लिक्विडिटी, लिक्विडिटी मतलब तरलता, liquidity adjustment facility L A F का फुल फॉर्म है। अगला प्रश्न दोस्तों, भारत के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो आप सभी जानते हैं शरद अरविंद बोबड़े जी हैं। और ये किस नंबर के न्यायाधीश हैं भारत के? ये सैंतालीसवें नंबर के हैं। भारत का मुख्य न्यायाधीश भारतीय अनुच्छेद 145 के अंतर्गत आता है और प्रथम प्रमुख न्यायाधीश जो थे वो हरिलाल जेकिसुंडास कानिया जी थे। ठीक है दोस्तों, तो इससे रिलेटेड आपको ये सभी तथ्य याद रखने हैं। अगला प्रश्न जो है हमारा, केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री कौन है और उनका निर्वाचन क्षेत्र क्या है? तो हमारे जो केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री जी हैं वो गिरिराज सिंह हैं और ये बेगूसराय बिहार से बिलोंग करते हैं। इनका जो निर्वाचन क्षेत्र है दोस्तों ये बेगूसराय बिहार है। अगला प्रश्न है, नॉर्वे की मुद्रा और राजधानी क्या है? तो नॉर्वे की मुद्रा दोस्तों ओस्लो है और जो राजधानी है वह नॉर्वे कोन, सॉरी राजधानी ओस्लो है और मुद्रा नॉर्वे कोन है। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारे साथ, केंद्र शासित प्रदेश दादरा और नागर हवेली दमन द्वीप की राजधानी और प्रशासक कौन है? तो राजधानी दमन है और प्रशासक इसके गवर्नर इसके प्रफुल्ल पटेल जी हैं। अगला प्रश्न, किस भारतीय राज्य को भारत की जीव विज्ञान की राजधानी का उपनाम से भी जाना जाता है? तो दोस्तों ये ध्यान रखिएगा, उपनाम शहरों के भारतीय राज्य जो हमारे हैं उनके उपनाम पेपर में अक्सर पूछे जाते हैं, तो आपको सभी कवर कराए जाएंगे इस वीडियो, इस स्टैटिक जीके की क्लास में। तो इसका सही जवाब है तेलंगाना, भारत की जीवन विज्ञान राजधानी, जीव विज्ञान राजधानी। अगला प्रश्न, म्यांमार की राजधानी और मुद्रा क्या है? तो म्यांमार की राजधानी है नया पिडाओ और मुद्रा है बर्मी कयाट। चलिए अगला अगला प्रश्न दोस्तों आपके सामने है, ट्विटर के मुख्य कार्यकारी अधिकारी और सीईओ कौन है? तो जो ये इस प्रकार के जो भी सोशल मीडिया साइट्स हैं उनके आपके सीईओ एमडी पूछे जा रहे हैं बराबर क्वेश्चंस में, तो आपको ध्यान रखना है ट्विटर के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ कौन है? जैक डॉर्सी जी हैं। अगला प्रश्न है, प्रमोद भगत किस खेल से संबंधित है? खेल और उनसे संबंधित खिलाड़ियों का एक प्रश्न आपको जरूर अपने पेपर में देखने को मिलेगा और वो आप इस static GK related with current affair class से कवर कर सकते हैं। तो प्रमोद भगत जी किस खेल संबंधित हैं? पैरा बैडमिंटन से। अगला प्रश्न है दोस्तों, खजुराहो नृत्य महोत्सव भारत किस भारतीय राज्य में मनाया जाता है? तो खजुराहो एक मंदिर है जो कि हिंदू और जैन मंदिर है जो कि स्थित है मध्य प्रदेश में। तो आप वहां से अंदाजा लगा सकते हैं खजुराहो नृत्य महोत्सव कहाँ मनाया जाता है। तो दोस्तों इसका सही जवाब है मध्य प्रदेश। इससे रिलेटेड एक महत्वपूर्ण तथ्य मैं आपको और बताना चाहता हूँ, जो खजुराहो मंदिर जिसकी हमने अभी बात की उसकी स्थापना किसने की थी? तो ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ये चंदेल डायनेस्टी, चंदेल वंश के शासकों ने की थी। तो ये प्रश्न भी आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि खजुराहो नृत्य महोत्सव चर्चा में है, तो वहां से आपको हिस्ट्री का क्वेश्चन देखने को मिल सकता है कि खजुराहो मंदिर की स्थापना किसने की थी। तो आपको ध्यान रखना है चंदेल वंश के संस्थापकों ने की थी। अगला प्रश्न है, उपन्यास जो कोरोना वायरस प्रकोप से पहले वुहान वायरस 40 इयर्स की भविष्यवाणी करता है का नाम है। इस क्वेश्चन के बारे में दोस्तों मैं आपको थोड़ा तथ्य बताना चाहता हूं। देखिए क्यों यह चर्चा में रहा, तो आपको मैं बताता हूं। कोरोना वायरस को लेकर पूरी दुनिया में हाहाकार मचा हुआ है। इसको लेकर हर दिन नई नई जानकारी सामने आ रही है। कुछ दिन से सोशल मीडिया पर इस वायरस को लेकर दिलचस्प जानकारी सामने आई है। सोशल मीडिया पर बताया जा रहा है कि कोरोना वायरस को लेकर 40 साल पहले ही भविष्यवाणी कर दी गई थी और इस बात का दावा 1981 में लिखी गई एक किताब के माध्यम से किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि जिस वायरस की बात आज की जा रही है उसका जिक्र किताब में 1981 में ही कर दिया गया था। तो क्या 40 साल पहले जो भविष्यवाणी की गई थी ये सत्य थी? आइए इसके बारे में देखते हैं। तो 1981 में लिखित एक उपन्यास दी आइज ऑफ डार्कनेस, जिसके उपन्यासकार डीन कूंट्ज जी हैं, उन्होंने एक सस्पेंस थ्रिलर उपन्यास लिखा। इस उपन्यास में कोरोना वायरस की तरह ही एक महामारी का जिक्र है। वो इस उपन्यास में वुहान 400 नाम उन्होंने इस महामारी को दिया। तो चूंकि कोरोना हमारा वुहान से ही निकला हुआ एक वायरस है, तो इसको लोगों ने रिलेट कर दिया कि इसको पहले से ही उन्होंने इसकी भविष्यवाणी कर दी थी। सोशल मीडिया पर इस उपन्यास के हवाले से दावा किया जा रहा है कि वुहान 400 को चीन ने अपने रिसर्च लैब में जैविक हथियार बनाया गया था। कहा जा रहा है इस जैविक हथियार में इतनी ताकत थी कि वो पूरी मानव जाति को ही खत्म कर सकता था। लेकिन इस दावे में कितनी सच्चाई है इसकी पुष्टि दोस्तों अभी तक नहीं हुई है। तो ध्यान रखें, ये उपन्यास बहुत चर्चा में रहा, तो ये आपके पेपर में अवश्य पूछा जाएगा, जरूर से जरूर ये क्वेश्चन आएगा। अंधेरे की आंखें, the eyes of darkness, Wuhan 400, ये आपको कुछ की पॉइंट्स इसके याद रखने होंगे। किसने लिखी थी? डीन कुंटेज जी इसके उपन्यासकार थे। लिखा कब था इन्होंने? 1981 में। अगला प्रश्न दोस्तों है, जाफना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किस देश में स्थित है? तो श्रीलंका में स्थित है जाफना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। ठीक है दोस्तों, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। भारत का पहला राज्य यूटी पूरी तरह से नवीकरणीय ऊर्जा पर चलने वाला कौन सा राज्य है? लद्दाख। अगला प्रश्न, सीएसआईआर का अध्यक्ष कौन है और मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो अध्यक्ष सीएसआईआर के हमारे नरेंद्र मोदी जी हैं, मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है और इसकी स्थापना 26 सितंबर 1942 को हुई थी, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न, 21वें विधि आयोग का प्रमुख कौन है? तो 21वें विधि आयोग के प्रमुख हैं जस्टिस बलबीर सिंह चौहान जी। स्वतंत्र भारत का, अब देखिए इस पे आपसे किस तरह क्वेश्चन और आएंगे। विधि आयोग चर्चा में था तो विधि आयोग के प्रमुख आपसे पूछे ही जाएंगे। आपसे ये भी पूछा जाएगा कि पहला विधि आयोग कब स्थापित हुआ था, तो पहला विधि आयोग दोस्तों 1955 में स्थापित हुआ था। और जो पहले विधि आयोग के अध्यक्ष थे वो श्री एम सी सीतलवाड़ जी थे, जो भारत के पहले अटॉर्नी जनरल भी थे। तो आपसे 4-5 क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से पूछे जा सकते हैं। आपसे पहले ये पूछा जाएगा विधि आयोग की स्थापना कब हुई थी, तो 1955 में। आपसे ये भी पूछा सकता है कि भारत के पहले अटॉर्नी जनरल कौन थे, तो ये भी आपके एम सी सीतलवाड़ जी थे और इसके पहले अध्यक्ष भी एम सी सीतलवाड़ जी थे। तो इस प्रकार से क्वेश्चन रिलेट होते हैं दोस्तों करंट से, तो इनको आप सभी को याद रखना है। अगला प्रश्न, यूलीमार रोजस किस खेल से संबंधित हैं? तो यूलीमार रोजस हमारे दोस्तों ट्रिपल जंप से संबंधित हैं। तो इस प्रकार से आज का क्वेश्चन संपन्न हुए। आइए क्वेश्चन ऑफ द डे देखते हैं। आज का दोस्तों हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई का मुख्यालय कहाँ है? जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसके ऑप्शंस हैं नई दिल्ली, कोलकाता, पुणे, गुजरात। आपको सही जवाब कमेंट बॉक्स में देने हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ साझा करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.